ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपके मन में ये प्रश्न हमेशा उठता है कि भगवान किन लोगों की सुनते हैं, वो क्या-क्या क्वालिटी है जिससे कि हमें पता लग जाए कि उन लोगों की भगवान सुनते हैं। ये कमेंट्स मुझे बार-बार मिलते हैं, ये मुझे कई बार कमेंट्स मैंने पढ़ा है, भगवान किन की सुनते हैं, भगवान हमारी क्यों नहीं सुनते हैं। तो इस पर भी आप एक कभी वीडियो बनाएं। तो आज हम इसी विषय पर बात करेंगे कि भगवान किन की सुनते हैं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा आपके लिए मह-, बहुत ज़्यादा उपयोगी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। आप जो प्यार सपोर्ट हमें कर रहे हैं, आपका दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। बाबा महाकाल आपको हमेशा खुश रखे, हमेशा आनंद में रखे। अ, अभी अगर आप नए व्यूअर हो, चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल से जुड़ जाएं ताकि आपको हमेशा सकारात्मक जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट्स में लिखें ओम नमः शिवाय। इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई तकलीफ चल रही है तो आप स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं, उसका चार्जेस लागू है। अब भगवान से हम रोज प्रार्थनाएं करते हैं कि हे भगवान, हम ये कर दे, वो कर दो, ये तमाम चीज़ें हम सामान्य वे में करते हैं और करना भी चाहिए। अब भगवान किन लोगों की सुनते हैं, जो मेन ऑन मेन पॉइंट की बात यहाँ से शुरू करते हैं, जिनके मन में कोई छल, कपट, राग, द्वेष नहीं होता है। अर्थात आप अपने शुद्ध मन से, निस्वार्थ भाव से कुछ मांगे, निस्वार्थ भाव से कुछ मांगे, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। अब यहाँ से पूरी चीज़ों को बहुत बारीकी से समझना, अन्यथा आप मेन चीज़ चूक जाएंगे। अब निस्वार्थ भाव से, अ, मांगे, देखिए हमारे लिए तो, अपने लिए तो हर एक व्यक्ति कोई मांगता है और ईश्वर उन्हें पूरा भी करता है, लेकिन आप कोशिश ये करें कि दूसरों के लिए मांगना शुरू करें अपने नी-, क्योंकि आपका कोई भाव नहीं है, कोई स्वार्थ नहीं है कि हे ईश्वर इनका हित करे, इनका भला करे, क्योंकि हम तो पूरे संसार का भला चाहने वाले लोग हैं। हम हिंदू और हमारे पूरे सनातन धर्म की पहली प्राथमिकता है विश्व बंधुत्व की और विश्व की अच्छाई के लिए। तो मांगना शुरू करें आप, स्वतः ही ईश्वर, ईश्वर आपकी मनोकामनाएं तो स्वतः ही पूरी कर देंगे और जो आपसे जुड़े हुए लोग हैं ना, उन लोगों की इच्छाएं भी पूरी हो जाएगी, क्योंकि आप बहुत मन के साफ है, बहुत अच्छे हैं ना, आप में कोई राग द्वेष इस तरह का भाव है। मानवीय स्वभाव है, कभी-कभी हमें गुस्सा आ जाता है, कभी-कभी चीज़ें अप एंड डाउन हो जाती है, लेकिन जरूर आपसे जुड़े जो भी आपके खास लोग हैं उनके लिए आप दुआ करें। अगर आप दुआ करेंगे, मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि ईश्वर जरूर सुनेंगे और उनकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी।
अब यहाँ पर जो सुनने वाली बात है उसमें मेन बात जो मैं आपसे शेयर करता हूँ हमेशा कि जिनका मन साफ हो, जो छल कपट नहीं है, जिनका किसी से स्वार्थ नहीं है, कोई स्वार्थ सिद्धि नहीं है, जैसे माँ और बेटे के बीच वहाँ कोई स्वार्थ नहीं होता है, पिता पुत्र के बीच वहाँ कोई स्वार्थ नहीं होता है। ये एक उदाहरण बताऊं, ऐसा हमारे कई सारे रिश्ते होते हैं, दोस्त होते हैं, यार भाई, जहाँ कोई स्वार्थ नहीं होता है। वो जो भाव है बिना स्वार्थ वाला, उसी भाव से ईश्वर से आप मांग कर देखें कि हे ईश्वर इनका भला करें, इनका अच्छा करें, ईश्वर जरूर करेगा। इसके अलावा आप अपने गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र का जाप भी करते रहें, वो भी बहुत ज़्यादा सकारात्मक है और हर एक व्यक्ति की ईश्वर सुनते हैं और उन पर कृपा भी करते हैं। बस वो परीक्षा का टाइम होता है, हर एक व्यक्ति को परीक्षाएं देना होती है, अप एंड डाउन सबके जीवन में आता है। वो परीक्षा से आप डरे नहीं, परीक्षा दें, क्योंकि परीक्षा से वो हमें बहुत कुछ चीज़ें सिखाना चाहता है। उन्हें सीखें और आगे बढ़ें और सकारात्मक रहें। अच्छा लगा वो लाइक करें। जय श्री महाकाल।